तो चलिए इधर हम बना लेंगे मिक्स वेज। तो सबसे पहले इधर तेल गरम करेंगे, इसमें हम डाल देंगे गाजर। ये वीडियो थोड़ा स्किप हो गया इधर, गाजर डाल देंगे। गाजर को फ्राई करेंगे, गाजर जब फ्राई हो जाएगा तो इधर मैं आलू डाल देती हूँ। आलू को भी फ्राई कर लेंगे इधर। और आलू को फ्राई करने के बाद निकाल लेते हैं। फिर उसके बाद इधर हम डाल देंगे शिमला मिर्च और प्याज को, जिनको मैं बड़े बड़े और उनके प्याज के ना ऐसे मतलब जो कली होती है वो निकाल ली थी और उनको भी ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्राई हो गए हैं, इनको भी निकाल लेते हैं और पनीर भी हम इधर फ्राई कर लेंगे। आपके पास अगर बीन्स या गोभी हो ना तो वो भी आप डाल सकते हो, मटर भी डाल सकते हो। मटर भी मेरे पास नहीं था, गोभी भी नहीं थी। तो ये देखिए पनीर को भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। और इधर ना मैं कॉर्न भी डाली थी बट भूल गई थी मैं, तो मैं कॉर्न को ना बाद में ही डालती हूँ, लास्ट में ही डालूँगी। तो ये देखिए निकाल लेते हैं। अब इसी तेल में मैं डालूँगी खड़े मसाले थोड़ा सा। जब ये भून जाएँगे तो अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट जो बचाई हुई थोड़ा सा वो डाल दूँगी। तो इनको भी भूनेंगे थोड़ा सा। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो प्याज को भी बारीक कट कर लिए थे तो प्याज को भी डाल के भूनेंगे। जब प्याज हल्का सा भुन जाएगा तो इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले में डालेंगे हम इधर सबसे पहले हल्दी पाउडर, सॉरी धनिया पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाल देंगे, काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। थोड़ा सा हम इधर डालेंगे कसूरी मेथी भी, हाथों से थोड़ा सा मैश करके, और इनको भून लेते हैं। उसके बाद इधर हम डाल देंगे टमाटर, जिनको मैं दो टमाटर ली थी और पीस ली हूँ मैं टमाटर का प्यूरी बना ली हूँ, तो वो भी डाल देते हैं। और अच्छे से हम मसालों को भूनेंगे हम, नमक भी डाल देंगे, मसालों को अच्छे से अब भून लेंगे। तो ये देखिए कलर कितना अच्छा दिख रहा है ग्रेवी में। तो अभी मसाला भुनेगा ना तो और भी अच्छा दिखेगा। गैस को मीडियम फ्लेम में करके अच्छे से हम भून लेंगे। तो ये देखिए मसाला कितने अच्छे से भुन गया है हमारा। अब इसमें हम डाल देंगे मिक्स जो मसा मतलब फ्राई किए हुए सब्जी थे वो सारा डाल देंगे। पनीर अभी हम नहीं डालेंगे, पनीर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट है ना तो वो टूट जाते हैं, इसलिए पनीर को अभी हम नहीं डालेंगे। तो पहले इनको मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि जो आलू है ना वो एट्टी परसेंट पका हुआ है, उनको हल्का सा और पकाएँगे हम। तो बस हल्का सा पानी इसमें डाल देंगे और ढक के हम, तो ये देखिए पनीर भी डाल देते हैं अब, और पानी डाल देंगे थोड़ा सा मिक्स करके और ढक के हम थोड़ा सा पका लेते हैं।
और ये हम कॉर्न भी डाल दिए। तो ये देखिए, पानी थोड़ा सा मैं डाली हूँ इसमें और ढक के हम पका लेंगे। कॉर्न भी जिससे हमारे पक जाएँ तो जल्दी से ही हो जाएँगे कॉर्न तो। ढक देते हैं थोड़ा देर के लिए। तो जो हमारा मिक्स वेज है ना, वो रेडी हो गया है। आप देख रहे हो, आप ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो पनीर कुलचे के साथ आप इंजॉय करना बहुत पसंद आएगा। मेरे चैनल में आप देख लेना, वीडियो आपको पूरा मिल जाएगा। गरम मसाला डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे और मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, रेडी हो गया है मिक्स वेज हमारी। तो ये कुलचे की भी रेसिपी आपको मिल जाएगी, पनीर कुलचे की। तो आई होप वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर।